एशिया कब 2018 के सुपर फोर मुकाबले में एक बार फिर भारत और पाकिस्तान आमने सामने थे दुबाई इंटरनाशनल स्टेडियम में दर्शकों का शोर गूंज रहा था दोनों ही देशों के क्रिकेट प्रेमियों को एक हाई बोल्टेज मुकाबले का इंतिजार था लेकिन हुआ कुछ उलठी भारत ने पाक को इस मैच में ऐसी पठकनी दी कि वो कभी नहीं भूल पाएगा इसके अलावा पाकिस्तान के खिलाफ दोहरी शत्किये साजिधारी निभाने वाले रोहित शर्म और शिखर धवन ने पाकिस्तान के जखमों पर खार छिड़कते हुए एक बड़ी उपलब्धी अपने नाम दर्च की आपको बता दें कि रविवार को खेले गए मैच में भारत को पाकिस्तान से नो विकेट से पठकनी देने में रोहित और धवन का बड़ा हाथ रहा इन दोनों के बीच 210 रन की ओपनिंग पार्टनर्शिप हुई जो भारत की ओर से रनों का पीछा करते हुए अब तक की सबसे बड़ी साजिधारी है इससे पहले एक किर्तिमान गौतम गंभीर और विरेंदरिस सहवाक की सलामी जोडी के नाम था जिन्होंने 2009 में न्यूजिलैंड के खिलाफ हैमिल्टन में खेले गए वन डे मैच में नौट आउट 201 रनों की साजिधारी की थी वहीं इस मामले में तीसरे नंबर पर नाम आता है भारत की महान सलामी जोडी सौरब गांगुली और सचिन तेंदूलकर का जिन्होंने 1998 में जिंबवे के खिलाफ शार्जां में नौट आउट 197 रनों की साजिधारी की थी लेकिन अगर बात की जाए भारत की सबसे सफल ओपनिंग जोडी की तो रोहिट शर्मा और शिखरधवन की जोडी इन दिगजों को बीचे छोड़ते हुए वंडे में भारत की दूसरी सबसे सफल सलामी जोडी बन गई इन दोनोंने ओपनिंग करते हुए अब तक 13 बार शत्किय साजिधारी निभाई है वहीं बात करें भारत की वंडे में सबसे सफल अन्य सलामी जोडियों की तो इस लिस्ट में सबसे पहला नाम सचिन तेंदूलकर और सौरव गांगुली का आता है इन दोनोंने ओपनिंग क पहवाग और सचिन तेंदूलकर की जिनकी ओपनिंग जोडी ने कुल 12 बार शत्किय साजिधारी की वहीं अगर बात विश्वस तरी क्रिकेट की की जाए तो सचिन और सौरव के बाद नाम आता है उस्ट्रेलिया के आडम गिलक्रिस्ट और मैथ्यू हैडन की ओपनिंग जो आपको बता दे कि पाकिस्तान के खिलाफ 210 रनकी साजिधारी शिखर धवन और रोहित शर्मा के बीच हुई अब तक की सबसे बड़ी साजिधारी भी है इससे पहले रोहित और शिखर ने 2013 में आस्ट्रेलिया के खिलाफ 178 रनकी साजिधारी की थी झाल